हेलो दोस्तों नमस्कार काफी बड़ी नीज है काफी बड़ी खबर है आप सभी सुडेंट्स के लिए दोस्तों इगनु की तरफ से रिक्विप्मेंट जारी की गई है जूनियर असिस्टेंट की पोस्ट के लिए जो की इगनु में कई सालों बाद लगभग 10 से 12 साल बाद प जो भी अपडेटस आते रहें आपको इंस्टेंटली मिलता रहे तो दोस्तों काफी बड़ी वेकेंसी है ये इगनु में जारी की गई है जो की जूनियर असिस्टेंट कम टाइपिस्ट की है और ये 10 से 12 साल बाद ये वेकेंसी जो परमानेंट वेकेंसी है इगनु की तरफ पर जाएगा नेशनल टेस्टिंग एजनसी करवाती है आप लोगों पता होगा जो वन डे इक्ञाम की तयारी कर रहे होंगे तो यहीं पे बीजाबी की जारी किगे स्का डारेट इस एक पेंज और डिस्क्रिप्शनमें वहां से तक यहां पर आ सकते हैं सबीकि और कल की डेट में धाय तो यहाँ पर आएंगे तो इस पर आपको स्वाश पर नोटिफिकेशन मिल जायेगा पहले बात तो कब स्टार्ट हुई है कि यहाँ पर यहाँ पर फिश्क कब लास्ट डेट है उस यहाँ सब कर देख लिएकाई और इस बाकी यहां पर ने की लिए है इनकोरी के लिए इंफॉर्मेशन ग्लांस में आप देखेंगे तो कब ऑपे अपन है कब एंट होगी और यहां पर अगर प्रक्रिप को यहां पर कॉयारी चाहिए तो यहां पर आप कॉल कर सकते हैं अन्रिजर OBC जो है EWS के लिए 1000 रुपए फीस है जो है इस फॉर्म को भरने के लिए और SCST फीमेल के लिए है 600 रुपीज और PWD जो कंडिडेट है उनके लिए नियल फीस है ठीक है तो ये थोड़ा आप इसको पढ़िएगा बाकी अब आते हैं कितनी वैकेंसी आई हैं और क्य क्या-क्या इसमें पूछा जाएगा और ये फॉर्म भरने से पहले ये जरूर पढ़िएगा क्या-क्या इसमें लगने वाला है आप वो सारी चीजे लेके बैठी है क्योंकि आप अगर 1-day एक्जाम की तैयारी कर रहे हैं या फिर किसी ऐसे पर्मनेंट एक्जाम की तो आप को पता होगा आप सारा डाकुमेंट्स अपने पास ही रखिएगा ठीक है फोटो सिगनेचर वगरा जिसकी जरूरत पढ़ती है नीचे आयते हैं तो यहां पर वैकेंसी पहले क्लियर करते हैं तो यहां पर देख पा रहे हैं डेटेल्स आप पोस्ट की इलिजबिल्टी और सबसे बड़ी सबसे बड़ी चीज बताने वाला has. है जो इसमें वैकेंसी आई है're 10 फ्लस टू के इंप्लस टू की लिए कफी हैां यह अभी अभी जिन्होंने अपना 10 फ्लस टू पास चीया है सारे स्टूडेंट्स अरे क्योंकि इसमें एज लिमिट दी गई है वो 27 27 इयर दी गई है तो इसमें बहुत सारे 10 प्लस 2 के स्टुडेंट जो रिसेंटल भी पास आउट किये हैं वो अपना इस ये फॉर्म को भर सकते हैं यहां पर जूनियर सेट कम टाइपिस्ट की पोस्ट है जो की अन्रिजर्ब कटेगरी जनरल कटेगरी के लिए 83 पोस्ट है और OBC के लिए 55 है EWS के लिए 21 है टोटल 200 पोस्ट है ठीक है PWD के लिए 9 है एक सर्विसमें के लिए 20 है और जो है sports quota का 10 seat रखा गया तो जो sports quota में भी student है काफी अच्छा जो है प्रफॉर्म कर रहे है उनके लिए भी यहां पर seats mention की गई है age bar जो रखा गया है वो सभी category के लिए मैं बता देता हूँ 27 years age रखा गया है अब आप देखिएगा जो category wise जो उनको selection भी यहां पर mention कर दिया गया है जो 27 years के student हैं कम वाले तो वो सारे student अभी इस form को भर सकते हैं नीचे पूरा process में step by step mention किया गया है और कौन-कौन से sports person को यहां पर वरीता दी जाएगी उसको भी यहां पर mention कर दिया गया है तो वो सारी चीज़े आप देखते हुए exam center की list देखते हुए फूरा form भर सकते हैं और EWS के जो और बाकी जो PWD candidates हैं उनका format में किसमें कैसे देन 10 plus 2 clear किये हैं साथ में बैचलर डिगरी में admission लीजिए साथ ही साथ इस exam की तयारी करना सुरू कर जीजिए यहां पर क्या क्या यहां पर पूछा भी जाएगा क्या इसमें syllabus आने वाला यहां पर उस चीज़ को भी mention किया गया है तो यह भी काफी important है आप सभी student जो recently 10 plus 2 pass out करके आयो होंगे उनके लिए काफी अच्छा मौका यह है कि उनका जो है उनको ज्यादा पढ़ाई भी नहीं करनी पड़ेगी जो रिवाइज करना रहेगा ठीक है तो यहां पर जनल अवेर्नेस 30 question रिजिनिंग 30 question आपका mathematics 30 question हिंदी इंगलिस 30 question और computer knowledge भी होना चाहिए जो 30 150 marks का total होने वाला है यहां पर तो पहला tier रहेगा जो कि skill test होगा CBT computer based दूसरा जो होगा वो computer based test होगा जो जिसमें आपको computer typing test लिया जायागा जिसमें 40 word per minute आपकी English typing होनी चाहिए और आपका 35 word per minute हिंदी की typing होनी चाहिए जो कि उपर ही mention कर दिया गया है जहां पर post mention की गई है तो एक चीज यह भी ध्यान रखिएगा जिन भी student की typing नहीं आती जिनको वह अभी से typing की practice करना start कर देंगे क्योंकि दोनों ही typing and करके मांगे है और यहां पर नहीं लिखा है कि कोई एक ही चाहिए तो और भी से लेटर कोई जानकारी चाहिए तो आप comment box में लिख सकते हैं बाकी के detail पढ़ेंगे तो आपको जानकारी वैसे ही मिल जाएगी यह वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ इसको जादा जादा सेयर कर लीजे तो यह पब्लिक नोटिस जारी कर दिया गया है गनू की तरफ से अब में वेबसाइट पर जल्दी एक